आज़े बाई दो लोग चल ले, बटापट से, अज़े देखने बढ़ा है, वहाँ भी हाल गए, यह उस्टा पड़ गया है, 120 की स्पीड पर, लिए किस्ते आप से, लिए दोनों से, यह देखो अभी जो है, अपनी ट्रेन में बाईक वगरा चड़ाई जा रही है, ने ने, आप सभी का स्वागत है, और बागी एपिसोड अगर वन नहीं देखा है, आपने अभी तर, तो चैनल पे पहले उसको देख लो, उसके बाद आपको यह सीरीज पूरी समझ आएगी, यह पूरी सीरीज में क्या हो रहा है, क्या नहीं सारी चीज समझ आएगी, और देख चार सोच है, गॉंडवाना एक्सप्रेस, जो कि निजामोतीन से भुसावल के बीच में चलती है, यह खड़ी हुई है, अपनी गॉंडवाना एक्सप्रेस, प्लेटफोर्म नमबर आठ पर हजरत निजामोतीन रिल्वे स्टेशन के, सो, हाई गाईज, इस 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 इवा अंदर चलते हैं, अपनी सीट भी दिखाते हैं, जो हम लोगों ने बोट की आया है, और ट्रेन का कोच की फिलाल कंडीशन क्या है, अनेक्सपेक्टेड, यह रहा अपनी गॉंडवाना एक्सप्रेस का जनरल कोच, दृति श्रेणी, चलते हैं अंदर, फर्स लोग को आपको दीन दयालू कोच, लेच भी कोच, जिसमें वी उपर की साइड भी, यहाँ पर कुशनिंग वगर अदी रहती है, यहाँ पर भी आप सो के सफर कर सकते हो जी, अभी तो सफर भी शुरू नहीं हुआ, अब भाई सब वीडियो बना रहे थे हो, और बीच में ही आ गए किनर, और इनके चक्कर में हमको यहाँ पर फून रखना पड़ गया, यह मांग रहे थे पैसे, लेकिन हमारे पास तो खुले पैसे थे यहीं तो हम इनको बस नहीं नोरी कर रहे थे, लेकिन ये तनी जल्दी आसानी से तो मानते नहीं है, लेकिन फिर भी 10 मिट भाद यहाँ से चल यात्रा कर सकते हैं, उपर वाली सीट पर नहीं तो पहली बाली सीटे जो आते ही थे उनमें बस ऐसी लोगा रहता था तो उसमें लेकिन नहीं रहती थी, चलो अपनी सीटों दिखाते हैं जहां पर आज हम लोग पूरी ये जर्नी करने वाले हैं जो यह रख दिया हमने एक ट्रॉली वैग नीचे, कॉर्णवान एक्सप्रिस में भी फिलाल तो देखो सारी सीट्स जो है खाली है, ये रखा हमारा छोटा वाला बैग, आज भी सीरीज के सेकंड एपिसोड पे भी हम लोग एमर्जंसी विंडो के पास ही बैट कर ट्रैविल करने वाले हैं, यहां का चबर जस्त रहता है, तो अभी जर्णी से पहले पानी की बोटल, एक छाच, केक और कुछ पीनिट्स वगरा ले लिया है हमने, ताकि भूग लगे या प्यास लगे तो टेंचन नहीं होनी चाहिए जनरल कोच में, तो जैसे ही हम लोग की ट्रेन की टिपार्चर का टाइम हो तो निर्दार इस समय से अपनी ट्रेन निकल चुकी है, हजरत निजाम उद्दीन रेलवे स्टेशन से, अब आपको इस गौंडवाना एक्सप्रेस का शेडियूल एं टाइम इस बताने, तो हफते में सिब दो दिन चलती है, संडे एंड फ्राइडे को दुफेर में तीन ब अपरजनसी विंडो खोल कर बहार का फ्यू इंजॉय करते हैं, लेकिन बहार से आ रही धूप, तो हमने अभी खड़की कर दी वापिस से बंद, थोड़ी शाम हो जाएगी तब खोलेंगे, बाकी चर्मनी को स्टार्ट करते हैं, अपन च्छाज पीते हुए, गर्मी हो रही होल्ड और करेंट स्पीड हो गई है, 96 की, बढ़िया तरीके से एकसरेशन चला है, अभी अपनी ट्रेन ने 120 की उपर की स्पीड मिंटेन कर ली हो भाई साब, क्या ट्रेक साउंड हो रहा है, कम तावर तोड ये जरनी होने वाली है, उनको भाई ऐसास हो रहा है, कम तावर हाइ स्पीड, ओवर तेक्स होंगे, हम लोग भी खरेंगे और खुछ फेन हम लोगों को भी खरेंगी, ऐसा अनुमान है हमारा, हम बोली रहते यिए बात और ये देखो, माल गाडी के साथ अभी पैरलल रेस चल लाई है, हाइ स्पीड वह भी, 120 की स्पीड भी थोड़ी ही देर बात देखते हैं तो लोकल बॉटलस और उसके संग एक लोकल रेंडर प्रकष्ट हो जाता है और उसके बाद यहां पर चेप्स कुरकुरे वाला और यहां पर गुटका मुमफली वाला और फिर यह चने वाले इनकी कमी रह गई थी उसके बाद आ जाती है या इंटी जो चार्जर यह फोन वगेरा बेच रही है और हम ट्रेन में बैठे बस यही सोच रहे थे कि जनरल कोच में तो पूरी मार्केट का सामान आपको अलग-अलग मिली जाएगा और फिर हमारी नजर पढ़ती है सरंग भी रंगे चार्जर पर क्या दिवाली व 133 किलोमेटर की जनरी करके निरधारे समय से 15 मिट की देरी से या चुके है अभी अपन लोग अपने पहले स्टॉप पे स्वी कृष्ण भगवान जी की जन भूमी मत्रा जंक्शन मत्रा जंक्शन की बात करें तो देली यहाँ पर 195 ट्रेंस को ऑफिशल होल्ट है तेरा ट्र यहाँ के प्रेम मंदर को एक बार जरूर विजिट करना भाई साहब वहां जाकर आपको मन की शांती चाहिए तो वहां जाओ कुछ दिर बैठो मजा आ जाएगा चलो एक तो क्याना कोच एकदम आखरी में है अब जो अब जो अब शो होंगे लिकिन डिपार्चर अची स्प सब्सक्राइब जा रही है इसका क्या प्रोसेस स्क्यू पर हम पहले ही वीडियो बना चुके हैं तो आप चैनल पर देख सकते हो कि बाइक आप ट्रेन से कैसे बेश सकते हो मत्रा जंक्शन निकलने के बाद सामने ये दुभईया आते हैं इंसे थोड़ी बात चीद होती है तो पता लगता है ये अपनी ट्रेन के आंगे चल रही महा कोशल एक्सप्रेस में ट्रैवल कर रहे थे और जनरल टिकेट होने के बाद स्लीपर में चड़ गये थे कोगी जन टीटीन को तार देते हैं ओ फाइन Esse वहाँ प्यारत ली ट्रैकेट के मतलब यहाँ पार इन लोगों से पैसे पूरे लिये गए लेकिन व्यारत फैसे लेकिन पैसे और लिया कि अंट, उसके बाद भी इनकी मुस्कुराइट देखो भाई जैसे कुछ गया ही नहीं हो तो जैसे कि हमने वाई स्टार्टिंग में ही बोला था कि कुछ ओवर्टेक्स का जो हमें अनुमान है उन्हीं में से एक अवोने वाला है अपनी ट्रेन को लगाई दिया है प्लाइन पर एक छोटी से रेल वे स्टेशन पर यहां पर सिकंद्राबाद राजधानी एक्सप्रेस हम लोगों को ओवर्टेक्क करने वाली शाम का बहतरीन सा ये व्यू और जनरल कोच में ट्रैवल करने वालों का लगी सीने ट्रेन कहीं रुकती है तो सब बहार आ जाते हैं और वही एक जनरल कोच की वाई पहचान है और ये लोग आ गई राजधानी एक्सप्रेस हम लोगों को ओवर्टेक्क कर दे हैं अब एक ट्रेन निकली ही थी उसके बाद आ जाती है हमसागर एक्सप्रेस जो की अब हम लोगों के बगल से एक क्रॉस होने वाली है इसकी क्रॉसिंग ही देख रहे थे उतने में पता ही नहीं लगता है कि हम लोगी ट्रेन के कब सिंगनल हो जाता है और चलने लगती हो फटा-फट से हम पहुँचते हैं अपने कोच में कुछी देर में पहुँचाती है अपनी ट्रेन आगरा केंट रेल्वे स्टेशन और आपको बता दें किसी भी रेल्वे स्टेशन के नाम में अगर केंट लगा है ना तो इसका मतलब वह उस सिटी के कैंट एडिये में पड़ता इसलिए उसका नाम कैंट लगा है उस रीवे स्टेशन के नाम के आंगे बाकी यह भी ओर रहाता शाम का टाइम तो हम ढूंदने लगते हैं चाह आगरा क्रूस्टेशन पर लिकिन ऐसा बहुत ही कम होता है कि रेल वे स्टेशन पर चाई नहीं मिले और उन्हीं में से एक आज हमारे साथ हुआ चाई नहीं मिली वाई साब उसके अद्गार्ट साब ने हरी जंडी दिखा दी दोमनेट का हॉल ता ट्रेन अपने निकल जाती आगरा कैंट से नागपूर कल सुबा में पहुंच जाओ गया अचा तो यहां को बैठे हुए है अंदर सीटे खाली तो पड़ी हुई है थोड़ा आंगे को जई है इसी कोच में और क्या खाल तो यहां बैठे हुए है या ट्रेन हम लोगों की बहुत ही देर से आउटर में रुकी हुई थी एक दम से रुकी थी पता नहीं था बाहर जाके देखा तो यह चीज हमको देखने को मिली यार कोई एक लड़का था जो की आंगे ही जनरल कोच में से चलती ट्रेन में से गिर गया था अब सभी लोग स्टाप वगेरा जल्दी से आके हेल्प करते हैं उसको उठाते हैं यह क अब यह जाता है फिलाल नहीं हो रही थी फटा फट से उसको जोई ट्रेन में ले जाने के लिए उपर चड़ाये जाता है गार्ड वाले कोच में अब आए ज़्ट वाले थोड़ी ना थीक है जल्दी से जब हम लोगी ट्रेन धौल पूर रेल्वे स्टेशन पहुंच जाती है तब जो भी स्टाफ अगेर और होता है रेल्वे का वो सब आ जाते हैं उसको टेंड करने के लिए अब पता नहीं एंबुलेंस तो कहीं नहीं दिखी ना स्ट्रेचर दिखा जो कि होना चाहिए था अब आधि अधिया पूरा खाली पड़ा है अधिया जाएगी आधि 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 करता घृτα शुट्रेचर ने Kir Babi Here मैय अरे विए एक साम थर्णके को खाडाatyको जान तो या रसको सॉस्ट इसमा लो भाई साव हमको उतरने का ही मोका नहीं मिल रहा है मातर दोमरेट का हॉल्ट है यहाँ पर अब जाके गेट पर आप आएं लेकिन आपको फायदा नहीं सकते सिखना लो चुका है मातर दोमरेट का हॉल्ट था चालेस में डीदरी से अपना आया है गॉलियर जंक्शन और जो लेट है यह लो भाई अग्दम फुल पैक हो गई अपनी ट्रेन अगी तक खाली थी कर आप कर दो बाच पर बाच अब तक अब जह रहा है तक वाईज प्रूंप आप अब अब हैं अब जर्दारेस समय से 26 मिन की देरी से है आज चुके अब हम आपको बताते हुआ क्या तो भाई सब गेट पर खड़े होके एक लड़का खीरे वगरा खारा था तो गेट पकड़े हुए नहीं था अब यह लोगों ने देख लिया चेन पुलिंग वगरा कली गाट साफ वगरा गई सब लोगों ने उठवाया रखवाया उसके बा पर सब इंफॉर्म किया हुआ था तो वहाँ पर लोग आ गए तो रिसीव करने लिए गए सोचने वाली बात यह वाई 40 मिनिट लगबाग पहले बता दिया गया उसके बाद भी धौलपोर पे स्ट्रेचर वगरा नहीं आया एंबुलेंस घडियों स्ट्रेचर आ गया हो ऐस पर आप एंट्री चल लगी तो लिए अपना खाना उसके जो मंगा या अलगी चीज मंगाई यह जहांसी की वाई पेमस है जो लोग है जासी की उनको पता होगा चलो अभी ट्रेंच लेगी उसका दिखाएंगे आप तो का तार है बाई कि जहासी जंक्शन का पूरा प्लेटफॉर्म भी नहीं निकल पाया उतने में हमने वाईज़ आप काना खोल लिया कोंकि हमको लग रही थी चोड़दार भूख यह रही अपनी वैज बिर्यानी और साथ में मगाया था हमने वैज कवाब रोल अब इंतजार तो बिलकुल भी नहीं हो रहा था फटाफट से कवाब रोल खाते हैं इसका टेस्ट एकदम जवर्जस था उसके बाद अपनी वैज बिर्यानी टेस्ट करते हैं यह भी एकदम मस्थी इर्दारे समय से 24 मिट की देरी से यह आ चुके हम लोग उत्तर प्रदेश के ललितपूर चंक्शन और इस रिल्वे स्टेशन पे टोडल तीन प्लेटफों बने हुए तीन ट्रेंस ओरिजनेंट होती हैं तीन ट्रेंस टर्मिनेट होती हैं अठटतर ट्रेंस का यहां पर कवाब रोल वगएरा ट्राइक किया है या नहीं वैसे जो लोग धासी किया उनको तुम सब इस बार हैं पता ही होगा एक डम टेस्टी और वेज में बहुत जवड़स्ची जाई है लिद्पूर जंक्शन से निकले तो उसके बाद अब हमारी नजर थी कि कौन सी सीट खाली है जहां पर हम सो सकें लेकिन यहां सीट तो वाई कुछ भी जरा भी कुन्ना भी एक खाली नहीं था जहां बैठ सकें हर जंग है देखा लेकिन कुछ नहीं मिला फिर अपनी ट्रें पहुंची बीना जंक्शन और ट्रेन खाली तो होना छोड़ो यहां से उल्टी और ज्यादा फीड चड़ गई अपनी ट्रेन में अब तो बीच में खड़े होने की पैर रखने की जंगा भी नहीं बची थी तो अभी हम लोगों की ट्रेन रुकियों यह एक छोटे से लाइन पर रोका गया है तो सबसे पहले अब हम चेन लगाते हैं अपने बैग में इसको लॉक करते हैं फिर हम जोगाड़ करते हैं एक सीट की जोती ऊपर वाली जहां लगेज रखा जाता है अपना बैग रखते हैं और यहां पर चड़ने की कोशिश शुरू कर देते हैं पहली बार हम इस तरीके की सीट पर बैठके वलाभ सोने का परयास करने वाले थे फाइनली ऊपर तो हम चड़ जाते हैं और जब यहां चड़ जाते हैं तो देखते इस पेसी इतनी का मैं लेकिन जैसे तैसे यहां लेट जाते हैं लेकिन एक मिनिट ये बंदा कहां से आ गया वाई साब उपर सोई थे लेकिन अपने वसकी नहीं है वो जंगा इतनी छोटी सी जंगा थी वहाँ सोना फॉसी वाली नहीं हुआ लेकिन फाइनली रात के दो बज़े हमको एक सीड मिल जाती है यहां हम सो जाते हैं और जब सुब सुबा होती है सुबा हम उठते हैं तो देखते हैं जनरल कोच में पानी की बाड़ा चुकी है लेकिन खेर यह अपना कोच नहीं था साड़े साथ और हम लोग पहुंचने वाले नारखेड जंक्शन मनलब नाकपुर जंक्शन है यहां से अभी करीब 94 किलो मेटर के असपास और ही जो खाट सेक्शन है ना वहीं से अभी अपनी क्रेट बोज़र रही है और आंगे भी यह बहुत जो जो सकर्व आने वाला है चलो आपक कर्व का व्यू दिखाते हैं और नीन तो यार कल आतनी यह वाली स्वीट है नो उपर वाली यारी स्वीट मिल गई थी वड़ी ह हम सो गए ते रात में सही नहीं दा गई ती यसी इटनी मिलती तो घरब हो जाती है यह बेड़े बेड़े देश्ट इसी हो जाती है चलो यह मॉर्णिंग का व्यू आपको कर्व दिखाते हैं सबसे पहले एक हजार बयासी किलो मीटर वी हम लोगों ने कवर की है जनरल कोच में अठरा घंटे के समय में और निर्धारे समय से करीब अठावन मेट की देरी से ही आ चुके हैं हम लोग नाखपूर जंक्शन और इस गोणवाना एक्सप्रेस में लोग नाखपूर जंक्शन तक ही ट्रैवल कर रहे थे अब तीन वज़े तक यह पहुंच जाएगी भुजावल जंक्शन इसके आंगे निकल जाएगी सबसे लंबी हमारी जनरल कोच की यह जर्नी रही अठाव घंटे की अवेजिंग एक्सपिनस बनाब रात में सोने को मिल गया वह तो सोचा ही नहीं था कि वाई इतना वड़िया जो है रात में सोने की बिवस्ता वगारा मिल जाएगी हमको जनरल कोश में वह भी बागी आप एपिसोड टू यहीं एंड होता है मिलते हैं बहुती जल्दी एपिसोड नमबर थी में तब तक के लिए टाटा बाइबाइब